बजमर्गी से मैं आप सभी से मुखादब हूँ और मेरे साथ अभी आरिख भाई है अधबाई भी हमारे साथ मौझूद है अन्दवे आरो बैली में जे गाड़ी ने डॉब किया वहां से में ये चड़ाई चड़के आया हूँ उपर तक है और उसके बाद हम सब यहां पर इ दिखता है वह भी वीडियो में अगर आप देख सकते हैं तो हम यहां पर है इंशालला कोशिछ करते हैं आज का वीडियो हम यहां से लेकर बजमर्गी तक बना सके और वहां पर जाके हम आज रात में करेंगे इंशालला उसके बाद कल हम आज से दुबारा कहीं और किसी आपके साथ शेयर करेंगे इंशालला तो लेट्स गेट स्टार्ट टोड़ेज वीडियो बिसमिल्लाही रह्मानी रहीम असलाम अलेकों अरा तलाकी रहमत करम शुकर और फजल के साथ जी आज का व्लोग करते हैं स्टार्ट अब हम इस जंगल से जाएंगे और अप्रोग्जमेटली मुझे लगता है कि चार किलो मीटर्स है और गना जंगल है बिलकुल एक ही तरह के द्रकते यहां पर यह दो बाई हैं दोनों का नाम आरिफ है और यह टेंट हमने उठाया हुआ है बहुत बड़ा है यह यहां पर बैग उठाया हुआ है इसमें कुछ ड्रंकिंग की चीज़ें हैं जैसे कोक वगएरा ड्यू वगएरा और बाकी सब रखा हुआ है जुनायद भाई हमसे बहुत आगे जा चुके हैं वह मैं भी हमसे 15 मिनिट आगे हैं यहां पर सबसे बैस्ट ना मुझे एकी लिकत्यू का समना करना पड़ता है मेरे लिहाज से मेरे याद urgency में दो से दीन गोड़े पहां पर मर चुके हैं और पिछले डिन तीन चार दीन पहले लिदरू का एक गोड़ा वहां पे मर गया बेचारा और यहां का रास्ता में आपको दिखाता हूँ बिलकुल वहाँ से आता है यह देखें, यहां के जो लोकालिटी के लोग है इन्होंने देखें, कैसे रास्ते बनाये हुए है यह देखें, साइड में लकडियां लगाई है क्योंकि लखडियों का जरखेस है यहां पे, बहुत सारे लखडियां हैं यहां पे, और साइड में लखडियां लगाई हुए है, यह देखें, मुझे वहाँ से वापिस आना पड़ा, आगे से, देखें आपको मैं रस्ता दिखाता हूँ, यह देखें कितना प्लेन रस्ता है आपको यकीन नहीं होगा कि भाई ऐसा भी रास्ता हो सबता है और ऐसे जंगम है यहां से जो आरो वैली है ना आरो वैली का रोड यहां नीचे से जा रहा है मेभी अगर खुदारणखासन एक पत्थर यहां से गिर जाए ना तो पताने कितनी सारी लाशें वहां पर दिखर जाएंगी अल्ला उस चीज़ से हमको भी बचाए और बाकी हिंदो मुस्लिम सब को बचाएं मेरी दौा यही है बस रास्ते के लिए मैं यहां पर रुका था आप रस्ता देखें कितना प्लेन है और किस तरीके से इन लोगों ने बनाया हूँ है तो बहुत खुश हुआ यह चीज़ें देखें है यह रास्ता देख ना बहुत खुश हुआ यह देखें बहुत धून्डा पानी है यह का उतना भी नहीं लिटरली जतना चुलियान होता है अगर देखे तो ठंदा ही है, बहुत मज़ा है मूद होने में और आरी भाई ने सर भी दोनी है याँ अगर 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 शिच्टम होता ना तो मैं यहाँ पर नहां था तक लेकिन अगर यहां से लोग उज़र रहे हैं यह रास्ता है जहां पर हम रुके हुआ है तो यहां पर इतनी खुबसूरती है ना मैं सोच रहा हूँ कि अगर यहां से हम आगे जाते हैं तो कितना खुबसूरत होगा मनजर यह देखे हैं हमें यहां पर जाना है यह आप ग्रेन कलर का थोड़ा सा देख रहे हो ना यहां पर जाना हमें इतना खुबसूरत होगा यह है मैं इसके बहुत टाइम पहले लेकिन इसके बारे में पता नहीं था कि ऐसा हो रास्ते में जाते जाते यह चीजे मिल जाए ना तो इनसान का दिल बहुत खुश होता है और एक और बाद उसके बाद यहां पर जाना है कल इंशाललह यहां का ट्रेक होगा आज का वीडियो हम वजमर्गी तक बनाएंगे वहां पर ख़तम करेंगे कल वजमर्गी का पूरा सा एक्स्प्लोर करके उसके बाद इंशाललह देखेंगे क्या सेन रहेगा ओके तो चलिए यह वाला अरिया भी आपने देख लिया तो बहुत खुबसूरत है रेटिंग कीजिएगा कुमेंट में बताईग कि कैसा लगा आपको और उसके बाद इंशाललह चलते हैं जी आगे अभी यहां इस गर से ना हम चाय पीकर निकले हैं अभी अपना टैन्ट सेम्बलल करने है और शाम तक हम को टैन्ट जल्दी जल्दी आसेम्मल करना क्योंकि फिर टाइम नहीं रहेगा उमारे पास और इंशाखल। जल्दी चलते हैं ये देखें मेरे बंदे कैसे चल रहे हैं ये देखें बहुत ही खोश्तरत है यार मेरे गोना परसनली बहुत अच्छा लगा कल उस वाली साइड हमको जाना है और यहां से इस साइड भी जाएंगे पूरा एक्स्प्लोर करेंगे उसका अलग से वीडियो बन जाएंगे कि अखिर अब लाते हाँ एक ये लाने के लिए मायों कि देखें यहां पे लगडिये हैं कुछ यहां पर यहां पर पिया और वहां पर बशारटब हमारे साथ यहां पर रहुब करने हैं और जाहता हूं कि यार हम थोरी भूआ alदी लगडिया निकाले जो रात बर जलती रहे हमारे पस कोई भी जंगली जानवर ना आए तो अभी हमने दूसरी निकाल ली है इसके बाद और निकालेंगे फिर मैं वहाँ पर जागे कुछ काम करूँगा और वो सब लकडिया लाने के लिए आ जाएंगे इंशाला तो अभी हमने टेंट वगरा पूरा इसम्बल कर लिया है उसके बाद हम दूसरी जवाज शिफ्ट हुए फिर वहाँ पर इसम्बल किया तो अब वो इन्शाला बहुत सही है तो चलिए हम चलते हैं फिर देखते हैं क्या से हमें आई बैट चो कर देलो तो अब यहां पर हमने आग जलाई है और इसके ओपर हमने चिकन रख दिया है और अपने टेंट के अंदर से ये वियू देखें आप बहुत ही खुसरत हम दो तिन बंदें अंदर ही बैटे हुए है इन्शालला शाम भी होने को है और सुरज शहिद गुरूब हो चुका है तो अभी इसके ओपर हम और आग जलाने वाले हैं यह जो लगड़ी हैं यह रात के लिए हम लाए हैं और इसके ओपर सिर्फ चिकन बना के उसके बाद हम चाई या कॉफी बनाएंगे देखना है और उसके आवाज हुआ हुआ थोड़ है जग है तो सड़ा हुआ तू सड़ा हो इस अज़तने ज़ते हैं अधना महारे तू सड़ाओ है कुलेना हुआ हुआ है बन्हारा है वहाज वाज अबाज एक वाज लाएड देऊ पौज़ती है मेरे नेक्स्ट बार्टि मेलग्स मैंने कि यहाँ के लोकल्स ना क्या करते हैं कि सुबह हमारी तरह नहीं उठते है वो साड़ी चार पांच के दर्मियान में उठते हैं और अपने जो माल में वैश्यों से दूद लिया होता है वो जम्मा करते हैं 15 से 20 लिटर एक के घर के पास होता है माशालला और वो लेकर ये मार्केट में जाते हैं यहां से पहल गाम जाना बहुत मुश्किल है भाई में आया है मेरे तो फट गई मैं कुछ नहीं बताओंगा और तो वहां तक जाना मेरे लिए मेरे हिसाब से बहुत मुश्किल है और ये लोग वहां तक जाते हैं रोज और मां से खाने की जो चीज़ें होती हैं वो लेकर आते हैं और ये एक बहुत अच्छी बात है और बहुत बड़ी बात है इन लोगों के लिए यहां पे रहना और इस तरीके के बातावरंड में रहना ओपर से ये वाले काम करना बहुत मुश्किल होता है भाई अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें कॉमेंट करें और शेयर करें इसके साथ ही आज का वीडियो ना हम एक्तिदाम तक महुँचाते हैं और तो इसके साथ ही अपने मैजबन जुबेरामद जोधर को दीजिए इजाज़त अला हाफिस कल वाले वीडियो में मिलते हैं इन्शाला